नमस्कार दोस्तों, कुछ दिन पहले आपको याद होगा मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर israel के अंदर जो इलेक्शंस हुए थे उसका परिणाम क्या था उसके ऊपर हमने चर्चा किया था। और ये जो इलेक्शन था ये पिछले दो वर्ष में चौथी बार हुआ और ये भी इनकंक्लूसिव रहा था। इसके बारे में भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। लेकिन कल से यहां पर एक लगातार खबर आ रही है कि क्या जो प्राइम मिनिस्टर हैं israel के benjamin netanyahu, क्या उनको जेल भेजा जा सकता है? क्योंकि मैं आपको बता दूं उनके ऊपर तीन बड़े केसेस चल रहे हैं, इस समय ट्रायल चल रहा है और वो कल खुद कोर्ट के अंदर गए थे israel के अंदर। तो ये पूरा मामला है कि यहां पर आप देख सकते हो Israel P M made illegitimate use of power. तो कौन कौन से केसेस चल रहे हैं, किस प्रकार के केस चल रहे हैं और क्या सिस्टम है israel के अंदर, क्या वो जेल जा सकते हैं, क्या वो प्राइम मिनिस्टर बने हुए रहते हुए क्या उनके ऊपर ट्रायल चला जा सकता है, हर एक चीज का आंसर मैं आपको इस वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पी डी एफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और जैसा कि आपको पता है कि यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप इस साल या फिर अगले साल के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे यूपीएससी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं by going through our website, या फिर आप हमारे एंड्रॉइड ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं जहां पर आपको कॉम्प्रिहेंसिव वे में स्टैटिक, करंट हर एक चीज एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए यहां पर देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या, what has happened. तो जो प्रोसिक्यूटर्स हैं, मतलब कि जो यहां पर आ, केस चला रहे हैं प्राइम मिनिस्टर के ऊपर, benjamin netanyahu के ऊपर, उन्होंने यहां पर इल्जाम लगाया है कि उन्होंने अपने पद पर बने रहते हुए इलेजिटिमेट यूज किया है अपने पावर का और यहां पर कुछ फेवर्स लेने की कोशिश की है कई सारे मीडिया आउटलेट से, जो बिजनेसमैन हैं उनसे, और इसी को लेकर corruption का ट्रायल चला जा रहा है। बेसिकली उनके ऊपर तीन चार्जेस हैं। कौन कौन से हैं? एक है ब्राइबरी का मामला, करेंसी जिसमें एक्सचेंज होता है, दूसरा है फ्रॉड का मामला, फिर है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। तो ये तीन है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा ये केसेस क्या क्या है, अलग अलग नाम से बुलाया जाता है। तो ये तो आपका चल रहा है, लेकिन मंडे को ही यहां पर जो वहां के प्रेसिडेंट हैं, जैसे हमारे head of the state president होते हैं, वैसे ही सेम आपको israel में भी देखने को मिलेगा। हेड ऑफ the state है लेकिन मेन पावर जो है वो प्राइम मिनिस्टर के पास ही रहती है। तो जो प्रेसिडेंट रिवलिन है उन्होंने यहां पर बातचीत शुरू कर दी है ताकि israel के अंदर एक सरकार बनाई जा सके, क्योंकि यहां पर आप देखोगे जो अभी रिसेंट इलेक्शन हुआ था उसमें जो benjamin netanyahu की पार्टी है वो सबसे ज्यादा सीट जीती थी। लेकिन israel के अंदर क्या है ना कि आज तक कोई भी ऐसी पार्टी नहीं रही है जिसको क्लियर मेजॉरिटी मिली हो। आप खुद देख पाओ, जस्ट एक सौ बीस सीट्स के अंदर एक सौ बीस सीट्स हैं वहां पर, वहां की जो पार्लियामेंट है उसमें अगर आप देखो तो बहुत सारी छोटी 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 इतनी सारी पार्टीज हैं। जो benjamin netanyahu की पार्टी आप देख सकते हो ये है लिकुड पार्टी, तीस सीट्स उनको मिली है एक सौ बीस में से, जो कि खराब नहीं है। अगर आप israel के हिसाब से देखोगे तो उतनी खराब नहीं है। उन्होंने जो कोएलिशन बनाया था, क्योंकि कोई भी सरकार बिना कोएलिशन के वहां पर आ ही नहीं सकती है, ऐसा आप मान के चलो। तो यहां पर आप देख सकते हो कि उनकी बहुत ही थिन उनसठ सीट्स वो जुटा है, लेकिन उनको चाहिए कितना, इकसठ चाहिए। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि उनसठ से उसको उनको इकसठ जाने के लिए मतलब अभी भी कोई पर्सन नहीं मिल रहा है। भारत में होता तो अभी तक कब का हो गया होता, इजंट it? लेकिन वहां पर क्या है ना, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। लेफ्ट पार्टीज हैं, सेंटर राइटिस्ट है, राइट पार्टी है, बहुत सारा इतना कॉम्प्लिकेशन है जिसकी वजह से कोई भी एक जगह से दूसरी जगह उतना आसानी से जंप नहीं हो पाता है। और इसीलिए पिछले दो वर्षों में चार बार इलेक्शन हो चुके हैं और ये भी इनकंक्लूसिव रहा है। तो इसको लेकर वहां के प्रेसिडेंट बातचीत कर रहे हैं कि क्या यहां पर एक नई सरकार बनाई जा सकती है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जब तक वहां पर एक नई सरकार या फिर नया प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट नहीं हो जाता तो जो पहले के प्राइम मिनिस्टर हैं वो लगातार कंटिन्यू करते रहते हैं और इसीलिए benjamin netanyahu अभी भी वहां के प्राइम मिनिस्टर पद पर बने हुए हैं। लेकिन नेक्स्ट यहां पर क्वेश्चन आता है कि अभी मैंने आपको जो बताया जो उनके ऊपर ट्रायल चलाया जा रहा है कोर्ट के अंदर, तो क्या वो प्राइम मिनिस्टर बने हुए रहते हुए ट्रायल चलाया जा सकता है? तो देखिए, इजरायली जो लॉ है वो प्राइम मिनिस्टर को बहुत अच्छे से वहां पर प्रोटेक्ट करता है, मतलब बाकी किसी मिनिस्टर को प्रोटेक्ट नहीं करता है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर को डायरेक्ट उनके ऊपर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है कि अगर उनके ऊपर ट्रायल चल रहा है तो उनको अपने पद से हटना पड़ेगा, वो आराम से अपने पद पर बने रह सकते हैं। और जो netanyahu है उनका क्लियर यहां पर कहना है कि he has pleaded not guilty, मतलब वो निर्दोष हैं और उनके ऊपर जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड विच हंट होता है, लेफ्ट मीडिया और इस तरह की जो भी चीजें हैं आपकी बोली जाती हैं, उन्हों, उन्होंने आरोप लगाया है और ये कहा है कि हम जो भी मुझे गिफ्ट मिला है वो मेरे फ्रेंड से मिला है और कोई भी लॉ वो गिफ्ट लेने से मुझे इनकार नहीं करता है। तो चलिए एग्जैक्टली मैं आपको बताता हूं, आपको भी सुनकर थोड़ा सा हंसी आएगा कि israel के अंदर ये जो केस चल रहा है उनके ऊपर, Uh, उतना तो हमारे देश में अगर आप कंपेयर करोगे हमारे देश से मतलब कुछ भी नहीं है। मैं आपको बताता हूं तीन केस हैं। इस केस का नाम क्या है, case one thousand, case two thousand, case four thousand, ये अलग अलग नाम दिए गए हैं। केस वन थाउजेंड पे आप देख सकते हो fraud and breach of trust का मामला है। इसमें बेसिकली उनके ऊपर आरोप लगा है कि उन्होंने कुछ बिजनेसमैन से यहां पर सिगार लिया है, बॉटल ऑफ शैंपेन लिया है उन्होंने गिफ्ट के तौर पर, जो कि नहीं लेना चाहिए था, ऐसा उनके ऊपर आरोप लगाया गया है। अगर इस हिसाब से हमारे यहां होने लगे तो नब्बे परसेंट जेल में ही चले जाएंगे। दूसरा यहां पर केस नंबर टू थाउजेंड, आप यहां पर देखो उनके ऊपर इल्जाम यह लगा है कि उन्होंने एक न्यूज़पेपर है israel के अंदर, उसका सर्कुलेशन बढ़ सके, मतलब israel के अंदर जो सर्कुलेशन है न्यूज़पेपर का उसको बढ़ाया जाए, ज्यादा लोग उसको पढ़ें, पॉजिटिव न्यूज एक तरह से रहे। ये यहां पर netanyahu उनको हेल्प करेंगे उस न्यूज़पेपर को और न्यूज़पेपर उसके बदले netanyahu की पॉजिटिव कवरेज देगा, मतलब मीडिया में एक पॉजिटिव अच्छा पर्सन दिखाने की कोशिश करेगा, ये आरोप लगा है, मतलब fraud and breach of trust का आरोप लगा है। चौथा जो केस, तीसरा जो केस है, केस नंबर फोर थाउजेंड इसको बोला जाता है, इसमें ब्राइबरी का केस उनके ऊपर लगा है, फ्रॉड और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट तीनों उनके ऊपर लगा है। इसमें यह बोला गया है कि जब वो प्राइम मिनिस्टर बने हुए थे और वो मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन भी थे, तो यहां पर एक कंपनी है टेलीकॉम से रिलेटेड, उनको यहां पर ऐसे डिसीजन लिए गए ताकि उस टेलीकॉम कंपनी को फायदा हो सके इनडायरेक्टली, ऐसा उनके ऊपर आरोप है। और उसके बदले अगेन यहां पर एक न्यूज साइट है वो उनको प्रमोट करेगी, मतलब उनको एक अच्छी इमेज दिखाने की कोशिश करेगी, मतलब यहां पर इस तरह का इल्जाम लगाया गया है। तो ये तीन केसेस हैं जहां पर मैंने आपको बताया फ्रॉड, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और ब्राइबरी का मामला उनके ऊपर चल रहा है। तो इसी को लेकर कल मंडे को यहां पर क्या हुआ, वो पहुंच गए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जेरूसलम के बाहर जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, वहां पर वो पहुंचे, वो पूरा ट्रायल चलना था तो ऑब्वियसली बात है उनको जाना पड़ता, तो वो कोर्ट गए और उनके जो सपोर्टर्स हैं और जो उनके प्रोटेस्टर्स हैं, मतलब जो लोग चाहते हैं नहीं रहे वो बने पद पर, तो दोनों लोग उस कोर्ट के बाहर आ गए। इनफैक्ट आप देख सकते हो जो प्रोटेस्ट कर रहे थे उन्होंने यहां पर क्राइम मिनिस्टर का टैग दे दिया और कहा कि आप अपने पद से हट जाइए। तो netanyahu अपने लॉयर्स के साथ बैठे, जो प्रोसिक्यूटर्स थे उनका कहना है कि ये जो पूरा मामला है बहुत ही ज्यादा सीरियस है और corruption से रिलेटेड है। लेकिन netanyahu का कहना था कि उन्होंने जो भी ब्राइबरी वगैरह का मामला चल रहा है वो पूरी तरह से गलत है, थोड़े बहुत हमने गिफ्ट लिए हैं लेकिन कोई भी कानून मुझे वो गिफ्ट लेने से रोकता नहीं है, और जो भी हमने रेगुलेटरी डिसीजन लिए हैं जैसे कि टेलीकॉम कंपनी को फायदा की बात चल रही है, वो एक्सपर्ट्स का कहना था कि वो डिसीजन सही था, इसलिए मैं यहां पर नहीं मानता कि मैंने कोई गलत काम किया है। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि क्या वो जेल जा सकते हैं? ये तो आपका चलता रहेगा जब भी चलेगा। तो मैं आपको बता दूं, ब्राइबरी का अगर चार्ज उनके ऊपर प्रूव हो जाता है तो दस साल की सजा है, फ्रॉड और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट का अगर साबित हो जाता है तो तीन साल की सजा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि सेम जिस तरह से भारत में केसेस वर्षों तक चल सकते हैं, सेम उसी प्रकार से israel के अंदर चल सकते हैं, इनफैक्ट उससे ज्यादा ही चल सकता है। Verdict is unlikely to come soon और कई वर्ष लग सकते हैं, अनटिल अनलेस अगर suppose by chance Netanyahu plea deal sign कर लें। प्लिया डील का मतलब होता है कि वो कह दें खुद से कि हाँ मैंने कुछ गलती की है, तो वो डील हो जाएगा तो जल्दी से मामला खत्म हो सकता है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है netanyahu ऐसा करेंगे क्यों? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहता हूं कि अगर ये पूरा ट्रायल खत्म हो जाता है दो चार वर्षों में, जब भी अगर खत्म होता है, तो अगर वो कन्विक्ट भी हो जाते हैं, ठीक है, उसके बावजूद भी वो अपने प्राइम मिनिस्टर पद से हटने का जरूरी नहीं है, क्योंकि उनके पास मौका रहेगा कि उसको अपील कर सकें और अपील में भी बहुत सारे वर्ष लग जाते हैं, ठीक है। तो ये israel का जिस तरह से हमारे देश में वैसे ही आपको israel में भी कुछ देखने को मिलेगा। प्लस बाकी क्योंकि वो प्राइम मिनिस्टर पद पर बने हुए हैं तब तक उनको यहां पर गिरफ्तार भी नहीं किया जा सकता है, चाहे ट्रायल चल रहा हो चाहे कुछ भी हो रहा हो। इसके अलावा मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूं, दो हज़ार आठ में netanyahu जो है वो प्राइम मिनिस्टर बने थे और अभी तक वो बने हुए हैं। तो उसके पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे ऑलमर्ट, ठीक है, उनके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन चल रहा था दो हज़ार आठ में। तो वो क्या थे, अपने पार्टी के लीडर थे, तो पार्टी के लीडर के पद से हट गए, लेकिन प्राइम मिनिस्टर के पद पर वो बने हुए थे जब तक इलेक्शन खत्म नहीं हुआ। इलेक्शन के बाद रिजल्ट आया, netanyahu यहां पर पावर में आ गए, तब वो प्राइम मिनिस्टर के पद पर हटे। तो जो भी प्राइम मिनिस्टर होता है उसके पास बहुत शक्ति होती है, वो उसके ऊपर इतना जल्दी उसके ऊपर जो है कन्विक्ट नहीं किया जा सकता। इसके अलावा यहां पर जो ओलमर्ट हैं जो पिछले वाले थे उनके ऊपर ट्रायल चला और वो प्रूफ भी हो गए, convicted in bribery fraud obstruction, ठीक है, और इसके लिए उनको सोलह मंथ जो है प्रिजन में भी रहना पड़ा। लेकिन बहुत लंबा हुआ था ये करके तब जाकर हुआ ऐसा। तो देखना पड़ेगा कि netanyahu के पद पर क्या होता है, उनके केस में अभी क्या होता है। लेकिन ये एक सबसे बड़ा कारण है कि वो प्राइम मिनिस्टर के पद से हटना नहीं चाहते हैं, क्योंकि अभी जो इलेक्शंस हो रहा है ना उसका मेन कारण यह है कि जब पहली बार दो हज़ार अठारह वाला रिजल्ट आया था तीन साल पहले, तो उनके और एक और पार्टी है, दोनों के बीच में डील हुआ था कि दो ढाई साल वो प्राइम मिनिस्टर बने रहेंगे, फिर ढाई साल दूसरे प्राइम मिनिस्टर बने रहेंगे। तो इन्होंने तो अपना कार्यकाल ऑलमोस्ट खत्म करने वाले हैं, लेकिन जो उनको प्राइम मिनिस्टर बनना था दूसरे पार्टी से, वो अब नहीं बनने देना चाह रहे, क्योंकि जैसे ही ये प्राइम मिनिस्टर पद से हटेंगे इनकी शक्तियां चली जाएंगी और ये हो सकता है शायद जेल भी चले जाएं। तो ये एक अलग मामला है, इसीलिए वो प्राइम मिनिस्टर पद पर बना रहना चाहते हैं। लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि क्या ये सारी चीजें इजरायलीज को इस समय मैटर करती हैं? बिल्कुल करती हैं। जो रिसेंट इलेक्शन हुआ था यहां पर बहुत ज्यादा जो है डिबेट हुआ था, जो सपोर्टर्स हैं जो अगेंस्ट हैं, कि ये जो corruption का केस को लेकर काफी चर्चा हुई थी। तो ये बात सही है। और हर हफ्ते अगर आप देखोगे तो थाउजेंड्स ऑफ डेमोन्स्ट्रेटर्स जो हैं वो उनके घर के बाहर, ऑफिसेस के बाहर चले जाते हैं उनसे इस्तीफा मांगने। लेकिन जो जो उनके सपोर्टर्स हैं, क्योंकि राइट विंग पार्टी है, उनके जो सपोर्टर्स हैं वो काफी स्ट्रांग मानते हैं इनको और कहते हैं कि israel की सिक्योरिटी और पीसफुल के लिए हमें उनकी जरूरत है, क्योंकि वो बहुत अच्छे से अपनी वॉइस को रेस कर सकते हैं। बाकी israel को भी अभी थोड़ी प्रॉब्लम चल रही है, पॉलिटिकल क्राइसिस आ रखा है इस समय, जैसा कि आप देख सकते हो, इकोनॉमिक क्राइसिस भी चल रहा है कोविड की वजह से। इसके अलावा यू एस चाहता है कि ईरान के साथ न्यूक्लियर डील साइन करे, जो कि इजरा, जो israel है वो कभी भी नहीं चाहता है कि ईरान के साथ जो न्यूक्लियर डील है वो वापस हो। और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के अंदर इन्वेस्टिगेशन भी चालू हो सकता है यहां पर israel के ऊपर। तो बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही है, let's see क्या होता है। बट I hope कि ये वाला जो वीडियो था इसमें आपको समझ में आ गया होगा कि बार बार ये जो जेल का बात चल रहा है benjamin netanyahu के ऊपर, ये पूरा मामला है क्या। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं आपको बताने। देखो, अक्सर हम सुनते हैं कि यू एस ने बहुत सारे कंट्रीज के ऊपर अटैक किया है, मतलब कि अक्सर हमारे दिमाग में अफगानिस्तान आता है, इराक आता है, सीरिया, इस तरह के देश आते हैं। लेकिन और भी कई देश हैं, क्या आप मुझे बता सकते हो यहां पर कि कौन से देश में यूनाइटेड स्टेट्स ने आर्म्ड इंटरवेंशन किया है? ठीक है, इसका जो राइट आंसर आपको पता ही है कि मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं। मैं कई सारे एम सी क्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study I Q app पर जा सकते हैं। I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.